नब्बे के दशक में कश्मीरी हिंदों को इसलामी आतंकियों ने निशाना बनाना शुरू कर गया था सालों से साथ रहने वाले मुस्लिफ पड़ोजियों और साथियों के रुख में भी अचानक बेरुखी आ गई थी दोष्ट अचानक दुश्मन बन गए थी वफादारी और विश्वास खात की ऐसी ही दर्दना कहानी है CID इस्पेक्टर चुनिलाल शाला की बात 1990 की है चुनिलाल को पुवाड़ा थाने में CID में पॉस्टर थी और परिवार बारा मुला में रहता था पुलिस इंस्पेक्टर होने के नाते चुनिलाल ने कई आतंखियों को पकड़ा था इसलामी आतंखियों के लिए चुनिलाल खत्राबन चुकि लिए घाटी में हालात बद्तर होते देख चुनिलाल ने भी अपने परिवार को जम्मू शिफ्ट करने का फैसला किया तैह हुआ कि 2 माई 1990 को चुनिलाल अपने परिवार को लेकर जम्मू निकलेंगे एक दिल पहले एक माई को चुनिलाल को वड़ा थाने में छुटी मंजूर करा कर वापिस लोट रहे थे पता चला जीब खराब लेहाजा चुनिलाल अपने साथी कॉंस्टेबल के साथ बस सही 12 मुला के लिए निकल पड़े कुछ ही दिरवाद तीन आतंकियों ने बस रुकवाई और चुनिलाल को ढूंगने लगे लेकिन वो चुनिलाल को नहीं पहचान पाए दरसल चुनिलाल ने दाड़ी बड़ा हरकी थी हताश आतंकियों जब जाने लगे तो साथी कॉंस्टेबल ने आतंकियों को इशारा करके बता दिया कि यहीं चुनिलाल सालों से साथ करने वाला विश्वास खाती निकला दरसल उसने ही आतंकियों को चुनिलाल के बस में होने की सूचना देती थी उसके बाद चुनिलाल पर चाखु से पहला वार भी साथी कॉंस्टेबल नहीं किया चुनिलाल को बस से नीचे उतार लिया गया जहां अतंक्यों ने चुंदीलाल को बेरहमी की हत तक तड़ पाया दान ऋखडियां दोर दी गई उसके बाध चुंदीलाल को गोली मारकर शहीत कर दिये गई तीन मई को शहीत चुंदीलाल के लाश हंथवाड़ा के गाउं दी चुन्निलाल के गुनाहगार तो कभी नहीं पगड़े गई लेकिन शहीद चुन्निलाल के परिवार ने पांच मई को कश्मीर हमेशा के लिए छोड़ दिया